दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा केंडोरी साइलेंसर के उपर कैसे आप स्टॉक जैसा कावर या फिर विंट शील्ड लगा सकते हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यह जो साइलेंसर है यह गेंदुरी साइलेंसर है— इसके उपर हीसीुट दिखाई दे रहा है यह स्टॉक वळा है स्टॉक वाला खोल के इस पे लगाया गया है चलिए दोस्तो आप अगर अपके क्लासिक में ये कॉवर लगाना चाहते है तो देख लीजिए कैसे लगा सकते है दोस्तो के ईकोवर के खोलने के बाद आप साइलिंसर के उपर इसको अपने हिसाब से बिढ़ाकर देख लीजिए इसमें 2 स्कुड डिया गया है लगाने के लिए दोस्तो आप लोग अच्छे से नोटिस करेंगे तो यहाँ के स्टॉक के कॉवर पे दो स्कू लगाया गया था जो की दिखाए दे रहा है एक फूट पिक के सामने और एक इंजिन के सामने स्कुरू दिया गया है इसे को आपका इस्तमाल करना है दोस्तो इस कौवर को साइलेंसर से जोड़ने के लिए आपको ज़रूरत बरेगा लोहे का रॉड जैसे की वीडियो में आप लोग देख सकते है ये रॉड आपको वेल्डिंग की दुकान से मिल जाएगा दो चाहिए ऐसा बैंड किया हुआ रॉड जिसको आप आरम से अपने साइलेंसर में लगा सकते है इसके बाद दोस्तों आप वीडियो पूरा देख लीजिए आपको जरूर समझा जाएगा कैसे ये फिट होता है हुआ जरूरे कि वीजिए लीजिए झाल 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 दोस्तों इंदोरी साइलेंसर का इंस्टॉलेशन वीडियो मैंने पहले से बना रखा है चैनल में विजिट करके आप वीडियो देख सकते हैं औरिजिनल के इंदोरी साइलेंसर को खरिदने के लिए वीडियो के दिस्क्रिप्सन में दिये गए लिंक में जरूर देखें वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक यू